हेलो फ्रेंड्स, तो चलिए हम लोग अपने जावा के कोर्स को आगे बढ़ाते हैं। तो अभी तक देखिए हमने बहुत सारे वीडियोस को 29 वीडियोस को अपलोड कर दिया है। तो मेक श्योर कि आप वो सारे वीडियोस देखो, तभी आपको जावा बहुत अच्छी तरह से समझ में आएगी। आज जो हम लोग सीखने वाले हैं जावा में package का कॉन्सेप्ट क्या होता है। ओके, package देखिए एक तरह से ना वो बंडल की तरह काम करता है, फोल्डर्स की तरह काम करता है। जैसे यहाँ पर समझिए हमारे पास ये ई ड्राइव, ओके, ई ड्राइव में हमने क्या किया, कई सारे फोल्डर्स बनाए हैं। हमने एक यहाँ पर इमेज नाम का फोल्डर बनाया है, देखिए इसमें इमेज होगी, है ना, हमारे पास कई सारी इमेज यहाँ पर हो सकती हैं। तो इमेज नाम का हमने फोल्डर क्यों बनाया, क्योंकि हमें इसके अंदर इमेजेस को रखना है। हमने यहाँ पर C Language Tutorial नाम से फोल्डर बनाया, क्यों, क्योंकि हमने जो सी लैंग्वेज आपको पढ़ाया था तो उससे रिलेटेड हमें यहाँ पर फाइल्स रखनी थी, है ना। यहाँ पर हमने गिट ट्यूटोरियल बनाया है, तो इसके अंदर हमने गिट के कोर्स को रखा है, गिट के फाइल्स को रखा है। तो हमने यहाँ पर फोल्डर्स क्यों बनाए, ताकि वो फाइल्स, वो सारी चीज़ें जो किसी एक पर्टिकुलर चीज़ से रिलेटेड हैं, जो सिमिलर तरह के काम करते हैं, उनको हम अपने एक फोल्डर में रख सकें। जैसे आप, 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 आप अक्सर एक फोल्डर बना लेते हो वीडियो नाम का फोल्डर, जिसमें आप सारे वीडियोस को रखते हो। आप मूवीज़ नाम का फोल्डर बनाते हो, उसमें सारी मूवीज़ को रखते हो, है ना। उसमें भी आप कैटेगराइज कर सकते हो, मूवीज़ के अंदर भी आप अलग-अलग फोल्डर बना सकते हो। जैसे मान लीजिए आपके पास एक फोल्डर आप बनाएं, लेट से आप मूवीज़ नाम से आपने फोल्डर बना लिया, फिर इसके अंदर भी आप कैटेगराइज कर सकते हैं। आप इसके अंदर लेट से लिखिए आप बॉलीवुड मूवीज़ को बना लीजिए, जो कुछ भी हो बॉलीवुड बना लीजिए, है ना। आप एक और फोल्डर इसके अंदर बना सकते हो, इस तरह से आप यहाँ पर हॉलीवुड बना लीजिए, है ना। तो आप यहाँ पर क्या कर रहे हो, आप कई सारे फोल्डर्स बना बना करके चीज़ों को कैटेगराइज कर रहे हो। वो सारी चीज़ें जो सिमिलर हैं उनको आप एक फोल्डर में रखते हो, है ना। तो फोल्डर्स आप क्यों बनाते हो, जो चीज़ें एक टाइप की हैं या एक तरह के काम कर रहे हैं उनको आप एक, एक जगह पर कंबाइंड रखना चाहते हो। आप कंबाइंड क्यों रखना चाहते हो, ताकि आपको मैनेज करना आसान हो, है ना। अगर आपको इन फ्यूचर मान लीजिए किसी मूवीज़ को सर्च करना है तो आप क्या करोगे, आप मूवीज़ वाले फोल्डर में आओगे। आप बॉलीवुड की मूवीज़ को सर्च करना है तो आप बॉलीवुड फोल्डर में आ जाओगे, है ना। या मान लीजिए कोई मूवी आपको ऐड करना है यहाँ पर, तो वो मूवीज़ किस कैटेगरी में है उस वाले फोल्डर में आकर के उस मूवीज़ को ऐड करोगे। तो ये मेंटेन करना बहुत आसान हो जाता है, और है ना, मेंटेन करना बहुत आसान हो जाता है, चीज़ों को मॉडिफाई ऑर्गेनाइज करना बहुत आसान हो जाता है। और इसीलिए जावा में भी कुछ इसी फोल्डर की तरह package का कॉन्सेप्ट होता है। आप बिल्कुल सेम मान लीजिए जैसे आप फोल्डर्स बना बना करके अपने फाइल्स को, अपने वीडियोस को, ऑडियोज़ को मैनेज करते हो, जावा में उसी तरह हम लोग क्या करते हैं, जो जावा की हमारे पास फाइल्स होती हैं, वो फाइल्स जो एक सिमिलर तरह के काम को करती हैं उनको हम एक package में रखते हैं, है ना। जो फाइल्स किसी दूसरे पर्टिकुलर टास्क को करने के लिए बनी है उनको हम दूसरे package में रखते हैं। तो इस तरह से हम तरह-तरह के package बना करके जो फाइल्स जावा की फाइल सिमिलर टाइप के टास्क को या किसी एक पर्टिकुलर टास्क को परफॉर्म करती हैं, उनको हम एक पैकेज के अंदर रख सकते हैं। जैसे आप जब प्रोजेक्ट बनाते हो, आपके पास कई सारे मॉड्यूल्स हो सकते हैं, तो मॉड्यूल वन से रिलेटेड जो काम होगा उसको आप एक पैकेज में रखिए, जो मॉड्यूल टू से रिलेटेड काम होगा उसको आप दूसरे पैकेज में रखिए। तो ये कितना अच्छा होगा, आपका जो प्रोजेक्ट स्ट्रक्चर होगा वो बहुत अच्छा होगा, आपको कोड को ऑर्गेनाइज करना बहुत अच्छा आसान हो जाएगा, मॉडिफाई करना आसान हो जाएगा। और इसीलिए जावा में पैकेज का कॉन्सेप्ट आता है। तो जावा में पैकेज क्या होते हैं? पैकेज जावा फाइल्स का कलेक्शंस होते हैं। जैसे मान लीजिए हमारे पास एक पैकेज है पैक वन, हमारे पास एक दूसरा पैकेज है पैक टू। कई सारे हम पैकेज अपने अकॉर्डिंग अपने प्रोजेक्ट में बना सकते हैं। और इन पैकेज के अंदर क्या होगा, वो सारी जावा की फाइल्स जो सिमिलर टाइप के टास्क को परफॉर्म करती हैं या किसी एक मॉड्यूल से रिलेटेड हैं, आप फाइल्स की ग्रुपिंग कर सकते हैं किसी भी बेसिस पर। वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि किस बेसिस पर आप फाइल्स को ग्रुप कर रहे हैं, है ना। आप अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से आप अपनी फाइल्स को ग्रुप करिए और ये अच्छा है। ओके, तो जैसे यहाँ पर देखिए हमारे पास एक पैकेज हमने बनाया पैक वन, इसके अंदर हमने कई सारी जावा की फाइल्स को रखा। इसी तरह हमारे पास पैकेज दो दूसरा पैकेज है, उसके अंदर भी हमने कई सारी जावा की फाइल्स को रखा है। इनको आप फाइल्स मान लीजिए, है ना। तो पैकेज बनाने का प्रॉफिट क्या हुआ, आई होप आपको समझ में आया होगा। तो अब हम लोग पैकेज बनाते किस तरह से है प्रोग्रामिंग में, जावा का हम लोग कोड कर कैसे करेंगे कि हम लोग हमारा लोगों का पैकेज क्रिएट हो जाए, उस पैकेज के अंदर हमारी ये जावा की फाइल्स, जावा का जो डॉट क्लास फाइल्स होती हैं वो बने, है ना। जावा के सोर्स फाइल से हमें कोई मतलब नहीं है। आपको पता है कि जैसे अगर हमारे पास लेट से हेलो डॉट जावा फाइल्स है, तो जब हम इस फाइल को कंपाइल करेंगे तो क्या होगा, हेलो डॉट क्लास नाम से एक फाइल्स बनती है। तो ये जो डॉट क्लास वाली फाइल्स है ना, इनको हम लोग पैकेज के अंदर रखते हैं। ओके, तो चलिए हम लोग समझते हैं कि हम लोग किस तरह से ये चीज़ें कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर आता हूँ, मैं सिंपली एक यहाँ पर मैं आप फाइल क्रिएट कर लेता हूँ लेट से टेस्ट नाम से। ओके, और इसको मैं जावा टेस्ट डॉट जावा से सेव कर लेता हूँ। और फिर मैं क्या करूँगा, मैं इसको सिंपली ओपन कर लेता हूँ अपने नोटपैड प्लस प्लस से, और मैं यहाँ पर क्या बनाता हूँ, क्लास बना लेता हूँ लेट से टेस्ट, और टेस्ट ही रखेंगे क्लास का नाम। और इसके अंदर मैं अभी बहुत बड़ी कोडिंग नहीं करने वाला हूँ, public static void main string A R G S. Okay, इस तरह से। और इसके अंदर मैं सिंपली एक मैसेज दे देता हूँ। यहाँ पर मैं लिखूंगा system dot out dot print L N hello students, ऐसे कुछ भी हमने लिख दिया, ये बहुत मैटर नहीं करता मैसेज। ओके, इस फाइल को हमने सेव कर दिया। और फिर हम लोग क्या करेंगे, हम लोग अपना सीएमडी को ओपन करेंगे। बहुत ईजी है ये कॉन्सेप्ट, बहुत ज़्यादा टफ नहीं है। हम लोग क्या लिखते थे, जावा सी और अपने क्लास का नाम टेस्ट डॉट जावा फाइल को कंपाइल करते हैं।
तो जब हम लोग कंपाइल कर रहे हैं तो यहाँ पर ये टेस्ट डॉट क्लास फाइल बन गई, लेकिन इस फाइल को तो हम package के अंदर रखना चाहते थे। मान लीजिए मुझे ये पैक वन के अंदर रखना है, है ना, तो आप, आप कैसे रखोगे? तो अगर आप नॉर्मल तरीके से यहाँ पर इस तरह से कंपाइल करोगे तो वो ऐसे ही बनाएगा जैसा हम पहले भी करते आ रहे थे, है ना। और अगर इसको रन कर दोगे तो ये हेलो स्टूडेंट्स यहाँ पर प्रिंट भी कर देगा। लेकिन हम क्या चाहते थे, हम ये चाहते थे कि जो ये हमारी dot class, dot class file है ये एक package के अंदर बने। तो अगर आप चाहते हो कि ये टेस्ट क्लास फाइल है, इसका जो कंपाइल करने के बाद डॉट क्लास फाइल होगी वो एक package के अंदर बने, तो आपको यहाँ पर एज अ फर्स्ट लाइन, याद रखना मैंने क्या बोला, एज अ फर्स्ट लाइन आपको यहाँ पर सिंपली package का नाम लिखना है। हमने लिखा पैक वन। अब क्योंकि हम लोग package बना रहे थे इसके साथ में हम लोग package एक होता है कीवर्ड, package होता है कीवर्ड, लिखिए package और अपने package का नाम लिखिए। package का नाम आप यहाँ पर कुछ भी लिख सकते हो अपने अकॉर्डिंग। हमने यहाँ पर लिखा है पैक वन, हम चाहें तो pack, pack dot Muni dot Singh इस तरह से कुछ भी लिख सकते हैं हमारा मन। और अक्सर जावा में ऐसे ही package होते हैं, है ना। अगर आपको याद हो तो जब हम लोगों ने यूजर से इनपुट किया था तो वहां पर हमने स्कैनर क्लास को यूज किया था। तो जब हमने स्कैनर क्लास को यूज किया था तो क्योंकि वो एक प्री डिफाइंड क्लास थी और वो क्लास भी किसी package में बनी थी, तो उस package को हम लोगों ने यहाँ पर इंपोर्ट कर लिया था, है ना, ऐसे लिखा था ना, import Java dot util package को हम लोगों ने इंपोर्ट किया था। और इस यूटिल package के अंदर स्कैनर क्लास थी, उसको हम लोगों ने क्या किया था, इस तरह से इंपोर्ट कर लिया था, है ना। तो जब भी हम प्री डिफाइंड क्लास का यूज करते हैं तो वो क्लास जिस package में बनी है उस package को हम लोग इंपोर्ट करते हैं। तो यहाँ पर जो स्कैनर क्लास है वो किस package में है, जावा डॉट यूटिल package में है। अब नाम देखिए यहाँ पर हम लोगों ने किस तरह से रखा है। जावा में कोई भी package वो जावा से स्टार्ट होता है, डॉट करके package का नाम इस तरह से लिखा जाता है। तो ये इंपोर्ट कीवर्ड का हम लोग यूज कब करते हैं, जब हमें किसी प्री डिफाइंड क्लास को या किसी दूसरे package की क्लास को यूज करना है। तो अभी इसको हम अगले वीडियो में और डिटेल में समझेंगे। फिलहाल यहाँ पर आप अपना package का नाम रखिए। अभी के लिए मैं यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ पैक वन रखता हूँ। तो आपने क्या लिखा, package लिखा और package का नाम लिख दिया। और ध्यान रखना ये पहली लाइन होनी चाहिए। अब ठीक है, हमने package लिख दिया और package का नाम भी लिख दिया यहाँ पर। चलिए हम लोग फिर से अपने प्रोजेक्ट को कंपाइल करते हैं। तो पहले मैं इस डॉट क्लास फाइल को डिलीट कर देता हूँ। देखते हैं कि हमारी फाइल्स जो डॉट क्लास फाइल होगी वो हमारे पैक वन package के अंदर बनती है कि नहीं। तो फिर से मैं इसको कंपाइल करता हूँ और जब हमने कंपाइल किया तो हमारी ये डॉट क्लास फाइल तो बनी, लेकिन ये हमारे इस पैक वन package के अंदर नहीं है।
हाँ तो कैसे बनेगा? तो यहाँ पर कंपाइल करने का जो मेथड है ना वो चेंज होगा। तो इसको मैं फिर से डिलीट कर देता हूँ और जो कंपाइल करने का मेथड है आपको वैसे ही लिखना है। सिंपली आपको यहाँ पर क्या लगाना है, hyphen D space dot space कर देना है। हाइफन डी मतलब डायरेक्टरी को बता रहा है, डॉट जो मतलब करंट डायरेक्टरी। तो ये करंट डायरेक्टरी की हम लोग बात कर रहे हैं, इसके अंदर एक डायरेक्टरी मतलब कि इसके अंदर एक फोल्डर बनेगा, है ना। तो इस तरह से आपको फाइल, पहले आप कैसे कंपाइल करते थे, जावा सी फाइल का नाम डॉट जावा करते थे। अभी जावा सी फाइल का नाम डॉट जावा और उसके बीच में hyphen D space space dot space लगाना है। यहाँ पर भी स्पेस है, यहाँ पर भी स्पेस है, यहाँ पर भी। तो चलिए हम लोग सिंपली इस प्रोग्राम को इस तरह से कंपाइल कर देते हैं और मैं इंटर कर देता हूँ। और जैसे ही मैंने इंटर किया देखिए, तो यहाँ पर आप देखिए कि ये पैक वन नाम से एक पैकेज बन गया है और इसके अंदर डॉट क्लास फाइल बनी है। तो इस तरह से हमारा पैकेज जनरेट हो गया। तो रन करने के लिए हमने क्या किया, hyphen D space dot space करके उसको फाइल को कंपाइल किया है। अब अगर रन करना है हमें तो पहले हम लोग क्या करते थे, रन करने के लिए लिखते थे जावा और अपने फाइल का नाम लिख देते थे। लेकिन अब यहाँ पर ये एरर देगा। इस तरह से आप फाइल को नहीं रन कर सकते, क्योंकि जो आपने फाइल को रन करना है वो फाइल अब आपके पैक वन पैकेज के अंदर बनी है। तो इसलिए आपको बताना पड़ेगा कि, कि ये फाइल, जिस फाइल को आपको रन करना है वो पैक वन के अंदर है। तो आपको रन करने के लिए लिखना पड़ेगा, क्या लिखना पड़ेगा, पैक वन डॉट टेस्ट लगाना पड़ेगा। इस तरह से आप इस फाइल को रन कर पाओगे। समझ में बात आई? और जैसे ही आप इसको ऐसे रन करोगे तो यहाँ पर हेलो स्टूडेंट प्रिंट हो जाएगा। तो इस तरह से हम लोग पैकेज बनाते हैं और पैकेज बनाने के बाद किस तरह से कंपाइल करते हैं और उसको किस तरह से रन करते हैं। तो अगर आपके पास मान लीजिए मल्टीपल पैकेज हो, कई सारे पैकेज हो, और उन पैकेज के अंदर की फाइल को अगर आपको रन करना है तो पैकेज का नाम आपको लिखना पड़ेगा, है ना। हम दो अलग-अलग पैकेज के अंदर सेम नाम से फाइल को रख सकते हैं, है ना। इस डायग्राम में आप यहाँ पर समझिए कि जो ये हमारे पास पैकेज वन है, मान लीजिए इस वाली फाइल का नाम है आ, फाइल वन डॉट जावा। तो आप यहाँ पर कहीं भी एक file one, file one dot Java नाम से फाइल बना सकते हो। एक पैकेज के अंदर दो फाइल का नाम सेम नहीं हो सकता, लेकिन अलग-अलग पैकेज के अंदर फाइल का नाम सेम हो सकता है। तो जब मान लीजिए आपको अगर ये वाली फाइल को रन करना है तो आप कैसे रन करोगे, आप लिखोगे, आप लिखोगे जावा और लिखोगे पैक वन डॉट फाइल वन को रन करो, है ना, ऐसे रन करो। और जब आप इस वाली फाइल को रन करना चाहोगे तो यहाँ पर लिखोगे पैक टू के अंदर जो फाइल वन है उसको रन करो। तो इसका मतलब कि, अ, दो पैकेज के अंदर या डिफरेंट डिफरेंट पैकेज के अंदर हम सेम नाम से फाइल को रख सकते हैं। तो ये होता है देखिए क्या फाइल, अ, मतलब पैकेज का कॉन्सेप्ट। तो किस तरह से आप पैकेज बनाते हो, है ना। तो एक पैकेज में आप कई सारी फाइल्स को बना सकते हो। जैसे मान लीजिए हमारे पास एक फाइल और हो, मैं काम करता हूँ, मैं यहाँ पर सिंपली एक और फाइल बनाता हूँ। मैं यहाँ पर लेट से इसको ई एक्स एग्जाम्पल बना लेता हूँ इसको और जावा बना देता हूँ, ओके, इस तरह से। और सिंपली इस फाइल को भी मैं ओपन कर लेता हूँ यहाँ पर अपने नोटपैड प्लस प्लस से ऐसे, और इसके अंदर भी मैं सिंपली वही कोड लिख देता हूँ ऐसे, और इसको भी मैं यहाँ पर पैक वन लिखूंगा और इसका नाम मैं यहाँ से क्या कर दूंगा, एग्जाम्पल, ओके। और यहाँ पर हेलो स्टूडेंट्स मैं नहीं लिखूंगा, लिख दूंगा मैं एग्जाम्पल क्लास। इस तरह से हमने ये क्लास बना दी। अब, अब मुझे किस फाइल को कंपाइल करना है, आप ध्यान से देखो यहाँ पर जो हमारे पास example, example, dot Java file है, इसको मुझे कंपाइल करना है। तो कंपाइल करने का तो स्टेप वही होगा, लिखेंगे Java C hyphen D space dot space test dot Java. यहाँ पर नहीं लिखेंगे हम लोग, क्या लिखेंगे, एग्जाम्पल डॉट जावा, और इसको मैं इंटर कर देता हूँ। तो जो एग्जाम्पल डॉट क्लास फाइल बनेगी वो किस पैकेज के अंदर बनेगी, पैक वन के अंदर बनेगी। और पैक वन के अंदर देखिए एग्जाम्पल डॉट क्लास फाइल बन गई है। इस तरह से आप एक पैकेज के अंदर कई सारी फाइल्स को बना सकते हो। समझ में बात आई? और अगर मान लो आपको एग्जाम्पल डॉट क्लास फाइल जो पैक वन के अंदर बनी उसको आपको रन करना है, तो आप क्या करोगे, रन करने के लिए आप क्या करोगे, पैक वन के अंदर जो एग्जाम्पल है हमारे पास उस फाइल को रन करो। देखिए एग्जाम्पल क्लास यहाँ पर प्रिंट हो रहा है। तो एक पैकेज के अंदर कई सारी फाइल्स आप इस तरह से बना सकते हो, है ना। अब बताइए, अगर मान लीजिए पैक आपके पास दो पैकेज हैं, पैक वन है, पैक टू है, इसके अंदर आपने कुछ फाइल्स को बनाया है, कुछ जावा फाइल्स को बनाया है और इसके अंदर भी जावा फाइल्स हैं। मान लीजिए इस पैक टू के अंदर जो ये वाली जावा फाइल है इसको आप यहाँ पर यूज करना चाहते हो, तो ये क्या है, एक क्लास फाइल होगी। तो इस क्लास फाइल को आप पैक वन के अंदर यूज करना चाहते हो, तो पहले आप इस फाइल को इस पैकेज के अंदर तभी यूज कर पाओगे जब आप इस पैकेज को इस पैकेज के अंदर ना इंपोर्ट करो, है ना। आपको देखिए, जब हमने आपको बताया था यूजर से इनपुट लेने के लिए, तो हमने क्या किया था, जो हमारे पास स्कैनर क्लास थी ये कौन से वाले पैकेज में बनी थी, जावा के यूटिल पैकेज में ये वाली क्लास बनी है, है ना। तो हमने क्योंकि स्कैनर क्लास को यूज किया था इसलिए जावा के यूटिल पैकेज को अपनी क्लास में इंपोर्ट किया था, तभी तो हम लोग स्कैनर क्लास का यूज कर पाए थे। तो अगर मुझे पैक टू के अंदर किसी भी बनी फाइल को यूज करना है इस पैकेज के अंदर, तो इस इन फाइल्स में जिस भी क्लास फाइल में हम यूज करना चाहते हैं तो इस फाइल में हमें इस पैकेज को इंपोर्ट करना पड़ेगा, है ना। इसको हम अपने अगले वीडियो में समझेंगे किस तरह से इंपोर्ट इंपोर्ट किया जाता है, ओके। हालांकि जो हमने आपको यहाँ पर कीवर्ड्स दिखाए हैं, अगर आपने देखो तो यहाँ पर देखो पैकेज कीवर्ड है, पैकेज को आज हम लोगों ने यूज कर लिया है। यहाँ पर एक इंपोर्ट कीवर्ड है, इसको अपने अगले वीडियो में देखेंगे। अगर आपने हमारे पिछले वीडियो देखे हैं तो जहां पर हमने यूजर से इनपुट की बात किया था तो वहां पर भी हमने इंपोर्ट कीवर्ड का यूज किया था। अपने अगले वीडियो में इसको हम और ज़्यादा थोड़ा सा एक्सप्लोर करेंगे। So thank you, I hope आपको समझ में आया होगा कि package किस तरह से बनाते हैं, फिर उसके बाद रन किस तरह से कंपाइल करते हैं।